अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम लोग अपना नेक्स्ट Practical स्टडी करेंगे। नेक्स्ट Practical आपके पास है to demonstrate that miscible liquids dissolve in each other and immiscible liquids do not. Miscible liquids किनको बोला जाता है? आपके पास ऐसे लिक्विड्स जो एक दूसरे के अंदर मुकम्मल तौर पे हल हो जाएं, सॉल्युबल हों, उनको बोलते हैं Miscible liquid. और immiscible ऐसे liquid जो एक दूसरे के अंदर हल ना हो, वो immiscible हैं। यहाँ पे आपने परफॉर्म कैसे करना है? अपरेटस आपके पास बीकर चाहिए, ग्लास रॉड चाहिए, केमिकल्स में वाटर, ऑयल और एथेनॉल चाहिए, जिसे एथाइल अल्कोहल बोलते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड है। नेक्स्ट हमारे पास इस Practical का क्या प्रोसीजर है, इसमें आपने ना डिफरेंट लिक्विड्स को मिक्स करके देखना है कि कौन सॉल्युबल है कौन सॉल्युबल नहीं है। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे चेक करेंगे वाटर और अल्कोहल को, ठीक है। आपने बीकर के अंदर सेम क्वांटिटी में वाटर लिया है, 20 ml water, और 20 ही आपने क्या लिया है, एथेनॉल लिया है। दोनों को हल किया है, ये दोनों एक दूसरे के अंदर मुकम्मल तौर पे हल हो जाते हैं। अब अल्कोहल चूँकि ऑर्गेनिक कंपाउंड है तो इसे हल नहीं होना चाहिए, लेकिन ये फिर भी पानी के अंदर हल हो रहा है। इसकी रीज़न ये होती है कि अल्कोहल जो है, एथेनॉल स्पेशली, वो वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाता है, जिसकी वजह से वो पानी के अंदर क्या हो जाते हैं, हल हो जाते हैं। नेक्स्ट बीकर के अंदर आपने वाटर लिया है, सेकंड टाइम आप परफॉर्म करेंगे, वाटर के अंदर ऑयल ऐड करके देखेंगे कि वाटर और ऑयल एक दूसरे के अंदर मिक्सअप होते हैं या नहीं होते हैं। यहाँ पे आपने वाटर की क्वांटिटी फॉर एग्जांपल 40 ली है, ऑयल आपने 10 ली है, इनको मिक्सअप करेंगे, शेक करेंगे स्टीरिंग रॉड की मदद से ये, और कुछ टाइम के लिए अगर आप इसको छोड़ेंगे तो ये दोबारा से ऑयल और वाटर की जो लेयर है वो अलहदा हो जाएगी, ठीक है। मिक्सिंग करने के बाद जो आपके पास सस्पेंशन सा बन रहा होता है इसे अमल्शन बोलते हैं। नेक्स्ट तीसरी दफ़ा आपने यही Practical परफॉर्म किया है, अब ऑयल और अल्कोहल इनको मिक्स करके देखा है, ठीक है। मिक्स करने के बाद हमारे पास ऑयल है और अल्कोहल है, ये भी क्या होते हैं, immiscible होते हैं, ठीक है। क्लियर सोल्यूशन आपके पास इस केस में भी नहीं बनता है। तो आपने क्या किया कि वाटर और एथेनॉल आपके पास Miscible liquid है, इसका आप टेबल बनाएंगे ऑब्जर्वेशन के लिए, और जो एथेनॉल ऑयल जो है वो immiscible है, वाटर ऑयल जो है वो भी immiscible है, ठीक है। I hope student आपको ये Practical अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। Thank you so much, best of luck.